नमस्कार दोस्तों, parag surya channel में आप लोगों का स्वागत है। मैं आप लोगों को इस वीडियो में अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती पुनर्मूल्यांकन में 22 से बढ़कर 124 नंबर तक हुए छियालीस सौ अट्ठासी बच्चे और पास हुए। इन सारे डिटेल्स के बारे में इस वीडियो में बताऊंगा। और जो लोगों ने हाई कोर्ट में याचिका दायर की थी, क्या वो पास हुए कि नहीं, इन सारे डिटेल्स को इस वीडियो में बताऊंगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा मित्रों। मैं यही कहूँगा आपसे। मित्रों, पुनर्मूल्यांकन में 22 से 124 नंबर तक बढ़े। अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में छियालीस सौ अट्ठासी सफल अभ्यर्थियों में से अधिकतर के दो से पाँच अंक तक बढ़े, मिलेगी नौकरी। परिषदीय विद्यालयों के लिए अड़सठ हज़ार पाँच सौ सहायक अध्यापकों की भर्ती में कापियों के पुनर्मूल्यांकन में छियालीस सौ अट्ठासी अभ्यर्थी सफल हो पाए। इनमें से अधिकतर के दो से पाँच अंक तक बढ़े, जबकि एक अभ्यर्थी ऐसा भी रहा जिसके बाईस अंक थे और पुनर्मूल्यांकन के बाद एक सौ चौबीस नंबर मिले। वहाँ याचिकाकर्ता और आंदोलनकारी अनिरुद्ध शुक्ला एवं अनूप सिंह न्यूनतम कटाफ अड़सठ अंक नहीं हासिल कर सके और भर्ती से बाहर हो गए। सचिव परीक्षा नियामक की ओर से मई 2018 में प्राथमिक विद्यालय के लिए अड़सठ हज़ार पाँच सौ सहायक अध्यापक की भर्ती के लिए परीक्षा कराई गई थी। परीक्षा पूरी होने के बाद 13 अगस्त को सचिव परीक्षा नियामक की ओर से परिणाम घोषित किया गया। परीक्षार्थी ने तत्कालीन सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी डॉक्टर सुत्ता सिंह पर गंभीर आरोप लगाए। मामला कोर्ट जाने के बाद डॉक्टर सुत्ता सिंह और रजिस्ट्रार जावेद सिंह एरी ने को निलंबित कर दिया गया और छात्रों की मांग पर हाईकोर्ट ने उत्तर पुस्तिका के पुनर्मूल्यांकन का आदेश दिया। पुनर्मूल्यांकन के लिए कोर्ट में याचिका के बाद अंकित वर्मा को 22 अंक के बदले 124 अंक, विमल मिश्रा को छाछठ अंक के बदले इकहत्तर अंक, भीम सिंह को पैंसठ अंक के से उनहत्तर अंक, राजेश पाठक को छाछठ अंक में से अड़सठ अंक मिले। पुनर्मूल्यांकन में दो से पाँच अंक तक हासिल कर शिक्षक भर्ती में कटाफ अड़सठ से अधिक लेकर नौकरी की अर्हता हासिल की। वहीं पुनर्मूल्यांकन के लिए कोर्ट में याचिका करने वाले अनिरुद्ध शुक्ला ने अंकों में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। अनिरुद्ध को छाछठ अंक मिले थे। पुनर्मूल्यांकन के बाद उनके अंक में कोई परिवर्तन नहीं हुआ, जबकि अनूप सिंह का तिरसठ अंक से बढ़कर पैंसठ अंक ही हुआ। यह अभ्यर्थी न्यूनतम कटाफ अड़सठ अंक नहीं मिलने से भर्ती परीक्षा में सफल नहीं, सफलता नहीं मिली। न्यूनतम कटाफ नहीं हासिल करने से भर्ती परीक्षा से बाहर हो गए। याचिकाकर्ता अनिरुद्ध शुक्ला एवं आंदोलन करने वाले अनूप सिंह ने बुधवार को सचिव परीक्षा नियामक से मिलेंगे।